हेलो दोस्तों दोस्तों आज के बच्चे तो बहुत कम मार खाते हैं। जब हम पाँच से दस साल की उम्र में थे 2000 से लेकर 2006 या पाँच की बात कर लीजिए, जैसे कि हम नवोदय में 2006 में सिलेक्ट होकर गए, उसके पहले हम घर पर कितनी पिटाई होती थी हमारी किन किन कारणों से पिटाई होती थी, उनके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात है, जैसे कोई पापा मार रहे हैं और यदि हम रोने लगे तो बोलेंगे, चुप चुप, क्यों रो रहा है? तो ज़्यादा रोने से भी पिटाई होती थी और यदि पीटने के बाद आप यदि नहीं रो रहे हैं तो नहीं रोने के लिए भी आपको पीटा जाता था कि भाई क्यों नहीं रो रहा है, ठीक है। और यदि नहीं पीटा गया और फिर भी आप रोने लग गए तो अब भाई क्यों रोने लगा जब पीटा ही नहीं है, तो फिर भी आपकी पिटाई हो जाती थी। तो ये तो हुई बात पिटाई की। उसके बाद है जैसे खाना खाने की बात, तो खाना खाने में क्या होता था कि यदि आप जल्दी जल्दी खा रहे हैं तो आपकी पिटाई हो जाएगी, आप स्लो खा रहे हैं, बहुत धीरे खा रहे हैं, फिर भी आपकी पिटाई हो जाएगी। आप खाना डिश में ज़्यादा छोड़ दिया है तो उसके लिए भी आपको पिटाई, आपकी पिटाई होगी। और जैसे पूरा खा गए हैं और पूरा उंगली से ऐसे चाट रहे हैं तो उसके लिए भी हमें मारा जाता था। मतलब बचपन में जो भी करो आपको मार खाना है। अब मान लीजिए कोई बड़े बुजुर्ग बैठे हुए हैं, आप वहाँ पे भी बैठ गए, तो भाई बड़े बुजुर्ग बैठे हैं, तुम क्यों बैठ गया है, तुम क्यों इनके साथ में बैठा है, उसके लिए भी मारेंगे। लोग खड़े हैं, आप बैठ गए हैं तो उसके लिए भी मारेंगे कि भाई बड़े बुजुर्ग खड़े हैं और तू बैठ गया है। तो इस तरह से भी पिटाई हो जाती थी। यदि आप बड़े बुजुर्ग बैठे हैं, आप उसके आसपास घूम रहे हैं तो उसके लिए भी पिटाई हो जाती थी। तो बुजुर्गों का क्या था, उनको मारना है तो तो मारेंगे ही। अब जैसे पापा हैं, वो आपको डांट रहे हैं, आप उनके आँख में ताक रहे हो, लगातार ताक रहे हो, तो उसके लिए भी मारेंगे कि भाई क्यों लगातार ता ऐसे घूर रहा है। और यदि आप बार बार ऐसे आँख ब्लिंक करते हैं तो फिर उसके लिए भी मारेंगे कि बार बार क्यों आँख बंद कर रहा है, तेरा ध्यान नहीं है, मैं तुझे समझा रहा हूँ। तो कुछ भी करो, हर चीज़ के लिए मार खाना पड़ता था। आज के बच्चों को कभी कोई मारता नहीं है, हाथ तक नहीं लगाता है, टीचर्स तो छूते ही नहीं है। कोई भी बात हो पेरेंट्स को फ़ोन करो, बुलाओ, ऐसा सब सिस्टम आ गया है। अब देखिए, जैसे खाने के बाद आपने डिश को नहीं धोया तो उसके लिए भी मार पड़ेगी, आपने उसको अच्छे से नहीं धोया उसके लिए भी मार पड़ेगी। मतलब आपको हर तरह से आपको मार खाना है। यदि आप खाने से मना करते हैं तो भी आपको मारा जाएगा, और यदि आपको खाना कुछ लाया है, आप बहुत ज़्यादा खा जाते हैं और भाइयों के लिए नहीं बचता है, बहनों के लिए नहीं बचता है, तो उसके लिए भी आपको पीटा जाएगा। बहुत सारी चीज़ों के लिए आपको पीटा जाता है। नहाने की बात करते हैं तो आप यदि नहीं नहाते हैं आपको पीटा जाएगा। आप यदि बहुत जल्दी नहा लेते हैं उसके लिए भी पीटा जाएगा। आप साबुन से नहीं नहाते, सरफ से नहीं नहाते हैं, उसके लिए भी पीटा जाएगा। और आप यदि ज़्यादा साबुन लगाते हैं तो पीटा ही जाएगा आपको।
तो मतलब नहाने पे भी आपको पीटा जाएगा। तो इस तरीके से मतलब हम जब बच्चे थे तो अब हमें बहुत मारा जाता था। आज के बच्चों को थोड़ा बहुत भी हाथ लगाता तो उन्हें उन्हें लगता है कि हमें तो इन्होंने मारा, दिन भर रोते रहते थे। और हमारा क्या था, थोड़ी देर में फिर चुप भी हो जाएँगे, हंसने खेलने लगेंगे और अगले दिन उसी काम के लिए हम फिर से हमारी पिटाई होगी। तो जैसे आपकी भी यदि इसकी ऐसे पिटाई हुई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब जो भी करना चाहें सब कीजिए। आप इसको डाउनलोड करके कहीं भी अपलोड करना चाहें कीजिए और आ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कोई भी कॉपीराइट नहीं लगेगा। जय हिंद, जय नवोदय।